इस वक्त पूरी दुनिया में पुतिन के उस कारखाने की चर्चा हो रही है जिसे मौत वाली फाक्टरी कहा जा रहा है पुतिन ने इस फाक्टरी में अपने रक्षा मंत्री को बेजा और फिर ये विडियो पूरी दुनिया में वारल कर दिया गया बता जा रहा है कि जलंस्की को F-16 फाइटर जेट मिलने से पहले पुतिन ने बहुत बड़ा चक्रवियू रचना शुरू कर दिया है स्क्रीन पर पहली बार रूस का सबसे खतरनाख हथियार ये हथियार कैसे तयार हो रहा है ये हथियार कितने बड़े पैमाने पर तयार हो रहा है ये सब देख कर पुतिन के दुश्मनों के होश ओड़ जाएंगे स्क्रीन पर पहली बार S-400 Air Defense System की फैक्टरी देखिए ये योक्रेन के युद्ध में सबसे बड़े हमले की तयारी है कह सकते हैं कि ये नैथों के खिलाब सबसे बड़ी जंग के लिए रूस तयार बैठा है स्क्रीन पर पहली बार देखिए S-400 की मिसाइल कैसे बन रही है एक तरफ लॉंचर और दूसरी तरफ मिसाइल इन तस्वीरों में बहुत मसाला है इन तस्वीरों को आप पुतिन की ताकप का सबसे बड़ा शोक है सकते हैं पुतिन के इस खुफिया फैक्टरी को देखकर अमेरिका के भी होश उड़ गए हैं बाइडन ने अपनी फैक्टरी से रिपोर्ट लेनी शुरू करती है बाइडन को भी यकीन नहीं आ रहा कि पुतिन की मिसाइल फैक्टरी में इतनी तेजी से काम चल रहा है इसकी बहुत बड़ी बज़ा है पुतिन ने अब जो मांगा है उन्हें मिला है पुतिन ने टैंक मांगा रूस की सेना को टैंक मिला पुतिन ने ड्रोन मांगा रूस की सेना को ड्रोन मिला पुतिन ने मिसाइल मांगी रूस की सेना को मिसाइल मिले इन हथ्यारों के साथ पुतिन ने योगरेन में बड़ा कहर मचाया है बड़े बड़े शहर आज रूस के मिसाइल हमलों के रूस टार्गेट बन रहे है और समीनी ओपेशन के लिए भी जब पुतिन ने ज्यादा फॉज मांगई तो रूस में वारन नई भरती शुरू हो गई पुतिन ने जो मांगा है पुतिन को वो मिला है योक्रेन के युद्ध में धीरे धीरे ही सही लेकिन रूस ने पकड़ और मजबूत बनाई है पुतिन की तैयारी बहुत पुक्ता कही जा रही है अब पुतिन की हत्यार वाली फैक्टरी 24 इंटू 7 काम कर रही है जिसमें दिन रात ऐसे हत्यार तैयार हो रहे हैं जो रूस को वाल्ड वार लड़ने में भी मदद करेंगे ऐसा दावा पश्चिन देश की मीडिया का भी है क्योंकि अब पुतिन को जैलन्सकी की तरफ से खत्रा बहुत बड़ा है योक्रेन को F-16 मिलने जा रहा है तो दूसरी तरफ नैटो के फाइटर जेट भी रूस से लड़ने को तैयार है इसलिए दुश्मन के लड़ाकों विमानों को रोकने के लिए पुतिन ने बड़ी तैयारी शुरू कर दी है F-16 रूस के आस्मान में भटक कर भी ना आपाए इसके लिए पुतिन ने अपने रक्षा मंत्री शोईगू को नई जिम्मेदारी दी पुतिन ने सरगेई शोईगू को S-400 की फैक्टरी में भेज दिया थाकि क्राउन रिपोर्ट मिले कि कितनी मिसाइल तैयार हो गई है S-400 एयर डिफेंस सेस्टम बनाने वाली रूस की कल्पनी अलमाज एंटे कॉर्पोरेशन की ये फैक्टरी एक सीक्रेट लोकेशन पर है जिसकी जानकारी नहीं दी गई शोई को आए तो उनके एक तरफ S-400 के कैनिस्टर तैयार हो रहे थे तो दूसरी तरफ उसकी एयर डिफेंस मिसाइल दयार हो रही थी इन तस्वीरों में बहुत जान है इन तस्वीरों में युद्ध का पूरा बजट समझा जा सकता है इन तस्वीरों में F-16 की मौत को भी देखा जा सकता है इसमें कोई शक नहीं कि अगर F-16 का सामना रूस के S-400 से हुआ तो वो हमला करने से पहले ही मारा जाएगा रूस का ये Air Defense System दुनिया का सबसे बैतरीन हथियार माना जाता है और भारत के अलावा चीन समेट कई देश इससे लेस हो चुके हैं S-400 के मिसाइल 400 किलोमेटर की रेंज दक F-16 को मार सकती हैं इसकी गैरंट ही खुद पुतिन देते हैं इस सुबत ये मिसाइल फैक्टरी सिर्फ S-400 ही नहीं बलकि दो और तरह के Air Defense भी तयार कर रही है जिनकी तैनाती पहले से योक्रेन की जमीन या कहीं की डॉन बास के आसपास है मारियू पुल में भी है और उन सभी जगों पर है जहाँ पर योक्रेन के फाइटर जेट और जैलन्सकी के ड्रोन हमले के फिराक में रहते हैं यहाँ S-400 के अलावा S-300 और S-350 Air Defense System भी तयार हो रहा है इसमें S-400 की रेंज 600 किलोमेटर से जादा है S-300 के आधुने क्वर्जन की रेंज 200 किलोमेटर है वहीं S-350 की रेंज 1500 किलोमेटर तक है सरगेई शोईगो ने पुतिन को रेपोर्ट भेज दी है और इस फैक्ट्री को दिये गए और और डेडलाइन के बारे में भी बता दिया है इसी पर पुतिन की प्लानिंग निर्वर करती है इसी तैयारी को देखकर पुतिन अपने अगले हमले का दायरा सेट करेंगे पुतिन को इस बात का पूरा शक है कि खेर सौन में बांग पर हुए हमले के बाद जैलेंस्की एक बड़ी साजिश रच रहे है और वो जबावी हमले के नाम पर मौसको पर फिर से अटैक की तैयारी कर रहे है जैलेंस्की के फाइटर जेट से लेकर उनके ड्रोन को मौसको तकाने से रोकनी की तैयारी कैसी है इसे समझने की जरूरत है रूस का बॉर्डर ही नहीं खास कैपिटल सीटी मौसको को बचाने के लिए बहुत ही पुखता एयर डिफेंस जोन बनाया गया है इसमें सबसे बारी सरकल को S500 एयर डिफेंस सिस्टम बचाता है जो विमान ही नहीं पर माडू बलेस्टिक मिसाइल को भी रोक सकता है इसके अंदर का दारा S400 एयर डिफेंस सिस्टम देखता है जो मिसाइलों के साथ है स्टेल्थ फाइटर को भी ट्रैक करके मार गिरा सकता है इसके अंदर का दारा बुक एयर डिफेंस सिस्टम और पांच सिर S1 देखते हैं, ये दोनों पॉइंट एर डिफेंस सिस्टम है। 2022 में युद्ध के बाद 2023 में पुतिन ने अपनी हथियार फैक्टरियों को दिन दूना राच शौगुना काम करने का आदेश दिया है। और इसमें वो कामयाब भी हुए हैं, पुतिन की हथियार फैक्टरी देखिए, इसमें टैंक भी बन रहा है, इसमें मिसाइले भी तयार हो रही है, इसमें ड्रोन भी बन रहे हैं, और इसमें बम और गोला बारूत भी तयार हो रहा है, इस फैक्टरी में एक बड़े मिशन पुतिन यहां जरा भी देरी नहीं चाहते हैं। भी करते जा रहे हैं। जहां पर जैलन्सकी के लॉंग रेंज वाले वेपन सिस्टम रखे गए हैं। पुतिन के सामने चैलेंज ये भी है कि वो अपने हत्यारों की क्वालिटी से समझोता ना करें। अभी पुतिन की हत्यार फैक्ट्री की जादा डीटेल नहीं दी जा रहे हैं। लेकिन बाइडन की नजर इस पर है। पुतिन की नजर फैक्ट्री के उधबादन पर है। एस वाप बहुत गुश्सेन ही। रूस की वाई उसेना से नेटो बॉल जाने निय।